गंधीय सूचक। मान लीजिए आपको चार रसायन दिए जाते हैं और अम्ल या क्षारक के रूप में उनकी पहचान करने को कहा जाता है। आप कैसे पहचानेंगे? आइए पता लगाते हैं। हमारे पास गंधीय सूचक है जो बताते हैं कि कोई तत्व विशेष गंध में परिवर्तन के कारण अम्ल या क्षारक है। इनका प्रयोग प्रयोगशालाओं में गंधीय अनुमापन नामक प्रक्रिया द्वारा यह देखने के लिए किया जाता है कि कोई विलयन अम्ल है या क्षारक। गंधीय सूचक इस सिद्धांत पर कार्य करते हैं कि जब कोई अम्ल या क्षारक किसी तत्व में मिलाया जाता है तो उसकी गंध का पता नहीं लगाया जा सकता। उदाहरणार्थ, लाल पत्ता गोभी का रस। इस द्रव का रंग नीला बैंगनी होता है, परंतु जब यह अम्लीय तत्वों के संपर्क में आता है तो लाल हो जाता है और जब क्षारक के संपर्क में आता है तो हरा या कभी-कभी पीला हो जाता है।